प्रदेश के गिरहमंदीन नरो्ट अमिशा एक बार फिर से बने फरिश्ते अंतरासि महिला खिलाडी को दिये उढ़ने के लिए पप ऐसे ही कोई नरो्ट अमिशा नहीं बन जाता ये लाएं मद्रधेश में कई बार गूंजी हुई है क्योंकि मद्दिप्रदेश के गिरमादेश डॉक्टर नवत्तमिशा कुछ ऐसा करते रहते हैं जो किसी के सपनों को हकीकत में बदल देता है या फिर किसी के पंको को आसमान चूने की नई उलाम दे देता है क्यों तो डॉक्टर नवत्तमिशा की दर्या दिली हमेशा चार्चा में बनी रहती है इस बार डॉक्टर मिशा एक अंतर राश्टे इस्तर की जूडो एवं क्रॉस महिला खिलाडी शीवान यादव की अपने खेल के पती खत्म हो रही उमीदों को पूरनर जीवित करने का काम क्या गया दरसल दत्या के रहने वाली शीवान यादव जूडो की रास्टे इस्तर की खिलाडी है उसका सपना है कि वह अपने देश के लिए खिले फरन्तु उसका ये सपना उस समय तूटता हो नजर आया जब एक दिन अभ्यास के दोरान उसे गुटने में चोट लगी लॉक्टरों को दिखाने पर पता चला कि अगर आगे खेल जारी रखना है तो गुटने की सरजरी करवानी पनी पनीगी। इतना सुनते ही शीवानी के सपने तूट कर बिखरने लगे। क्योंकि इस सरजरी के लिए शीवानी के परिवार्प के पास पेसे नहीं थे अपने स अपनों को मनीःन डफण करने के साथ शिवानी ने ये सोच लिया था कि अब उसके सपने कभी पूरे नहीं होंगे क्योंकि धन के अभाव में सरजरी नहीं हो सकती और बिना सरजरी के आगे खेला नहीं जा सकता तबी शिवानी को किसी ने बताए कि अपने गिरामंत्री से मिलकर इस बारे में बताओ वे तुम्हारी मदद जरूर करेंगे बस फिर क्या था डॉक्तर नत्मरिशा से मिलकर फिर से अपने सपनों को जिन्दा करने की इक्षा जागरत हुई एक दिन जब शिवानी डॉक्तर नत्मरिशा के पास पहुंची उन्हें अपनी समस्याएं बताई तो मंत्री जी का जवाब सुनकर वो खुशी से फूली नहीं समाए उसे इसा लगा मानो कोई फरिश्टा उसके बात कर रहा हो और जो वो चाहती थी वो काफी आसान होता दिख रहा था दादा ने शिवानी से कहा तुम हमारी बेटी हो हमारे रत्या का गोराव बनो इसके लिए तुम खूब मन लगा कर खेलना और मेरे होते हुए तुम अपने औलाज की चिंता चोड़दो अब यह मेरी जिम्हित आ रही है अतिशीकर तुम्हारे घुटने की सरजरी होगी, जो भी खर्चा आएगा सब हम देखेंगे। दादा ने एक हपते के अंदर शिवानी के घुटने की सरजरी करवा दी, अब कुछ ही दिनों में शिवानी नेदान पर अपनी प्रैक्टिस करने पहुंचेंगी। दादा की इस धरिया दिली से खुश शिवानी का कहना है कि दादा ने मेरे मरे हुए सपनों को जिन्दा कर दिया, मा पिताम बरा की किरपा दादा के ऊपर हमेशा बनी रहे।